हेलो दोस्तों, तो यह वीडियो आपके आगामी परीक्षाओं यानी कि आगामी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इसमें आपको one liner Gk यानी कि one liner Gk आपको बताया जाएगा और साथ ही इसमें आपको मिक्सचर यानी कि मिक्स one liner Gk बताया जाएगा। इसमें आपको 500 यानी कि 500 Gk क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरे 500 MCQ बताए जाएंगे, यानी कि 500 MCQ के आंसर बताए जाएंगे one liner Gk, यानी कि एक नज़र में आपको MCQ बताया जाएगा। तो सामान्य ज्ञान के बारे में बात करेंगे, यानी कि जनरल साइंस, जो कि आपके एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं सभी कंपटीशन वाले एग्जाम में, ठीक है, और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो आइए, यानी कि यह वीडियो सभी के लिए है, अक्सर यह वीडियो मतलब पूछे जाते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा है? सिल्वर ब्रोमाइड। तो फोटो, फोटोग्राफी में जो उपयोगी तत्व है उसे हम सिल्वर ब्रोमाइड कहते हैं। और सेकंड नंबर क्वेश्चन है, ओजोन की परत किस रसायन से मुख्यतः नष्ट हो जाती रही, यानी कि जो हमारी क्या है, हाँ तो क्या दिया गया है, जो हमारी ओजोन की परत है वह मुख्यतः मुख्यतः यानी कि किस रसायन से मुख्यतः नष्ट हो रही है? C F C, C F C रसायन से वह नष्ट हो रही है हमारी ओजोन की परत। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? पुणे, यानी कि महा पुणे में स्थित है, ठीक है। जब पानी उबलता है तो इसका ताप रहता है, यानी कि जब पानी को उबलता है तो इसका ताप कितना रहता है? एक समान रहता है। क्या? एक समान। और हाइड्रोफोबिया किस, यानी कि हाइड्रो हाइड्रोफोबिया रोग किससे होता है? कुत्ते के काटने से हाइड्रोफोबिया रोग होता है। और क्या होता है? रेबिस भी होता है, ठीक है। और जो तत्व ऑक्सीजन पर प्रतिक्रिया नहीं करते हैं वह है हीलियम, यानी कि ये तत्व ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया नहीं करते हैं, दिया है हीलियम। आइए बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सातवें की। क्वेश्चन नंबर सातवें में दिया गया है हमारा, शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संग्रहण किसके रूप में होता है? ग्लाइकोजन के रूप में शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संग्रह होता है। और आठवां नंबर, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम शुष्क यानी कि शुष्क बर्फ कहते हैं। एयर ब्रेक का आविष्कार किसने किया था? एयर ब्रेक का आविष्कार किसने किया था? तो इसका राइट आंसर क्या है? एयर ब्रेक का आविष्कार जी वेस्टिंगहाउस ने किया था। किसने? जी वेस्टिंगहाउस ने। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, जल का घनत्व अधिकतम होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। आप यानी कि दिया गया है फोर डिग्री सेल्सियस, आपके ऑप्शन में फोर डिग्री सेल्सियस रहेगा।
और नेक्स्ट है जल का घनत्व, वही तो बताए हैं और दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज में थर्मोस्टेट का कार्य है एक समान तापमान बनाए रखना, यह हमारे थर्मोस्टेट यानी कि स्टेट का कार्य है फ्रिज में। और नेक्स्ट क्या है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी का क्या नाम है? फीमर यानी कि जांघ की हड्डी, ठीक है। ध्वनि का वेग किस माध्यम में अधिकतम होता है? जो ध्वनि का वेग होता है वह किस माध्यम में अधिक होता है? स्टील माध्यम में। ऑप्शन नंबर क्या है इसका, यानी कि यहाँ पर दिया गया है स्टील माध्यम। और क्या दिया है चौथा नंबर, आपातकालीन घटनाओं के समय कौन सी ग्रंथि तुरंत सक्रिय होती है? एड्रिनल क्राय ग्रंथि, ठीक है, एड्रिनल। मछलियों में यकृत तेल की किसकी प्रचुरता होती है? मत-, मछलियों में यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? विटामिन ए की। ऑप्शन नंबर क्या दिया है इसका? ए राइट आंसर, यानी कि यहाँ पर एक दिया गया है। एथिलीन गैस का उपयोग किया जाता है, जो एथिलीन गैस है उसका उपयोग एलपीजी गैस में, एलपीजी गैस में लीकेज ज्ञात करने में किया जाता है। एथिलीन गैस का उपयोग किया जाता है एलपीजी गैस में लीकेज ज्ञात करने के लिए किया जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा। भारत का महत्व प्रथम परमाणु बम बिजली घर कहाँ पर प्रारंभ हुआ? भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ हुआ? तारापुर में प्रारंभ हुआ। वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं, वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात करते हैं हम? जल की प्रवाह दर को हम वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं। और नेक्स्ट है पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व क्या है? मैग्नीशियम है, ठीक है। पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व क्या है? मैग्नीशियम, यानी कि एमजी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, साल्ट पीटर क्या कहलाता है? साल्ट पीटर पोटेशियम नाइट्रेट को हम कहते हैं। और यह मानव शरीर में हाइड्रेशन किस पदार्थों की कमी के कारण हो जाता है? जल व लवण के कारण। पायरोमीटर मापता है, जो पायरोमीटर है वो क्या मापता है? विकिरण की तीव्र, यानी कि विकिरणों की तीव्रता को मापता है। पायरोमीटर है वह विकिरणों की तीव्रता को मापता है। कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। हमारी जो शरीर की कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? मधुमेह की बीमारी हो जाती है। इंसुलिन की कमी से मधुमेह की बीमारी हो जाती है, यानी शुगर की बीमारी। मे, है मेटियालो, मेटियोरोलॉजी विज्ञान है। मेटियोरोलॉजी विज्ञान क्या है? मौसम का है। ऑप्शन नंबर यह पर मौसम दिया गया है। हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने में प्रयुक्त गैस काम आती है, एसिटिलीन गैस काम आती है। विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने किया था। किसने किया था? फंक ने। और क्वेश्चन नंबर क्या है? अट्ठाईस, जीनोम चित्रण का संबंध किससे है? मस्तिष्क के चित्रण से है।
और क्या दिया गया है? एडवर्थ, क्या दिया है? एडवर्ड जेनर द्वारा विकसित टीके का संबंध किस बीमारी से है? चेचक की बीमारी से है। ठीक है, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायरिया रोग शरीर में, पायरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? मसूड़े को प्रभावित करता है। और नीला थोथा क्या का है? यानी कि नीला थोथा किसे कहते हैं? कॉपर सल्फेट को हम नीला थोथा कहते हैं। तो इसमें आपको सभी तरह के मिक्स Gk देखने को मिलेंगे। यदि हमारे चैनल पर एक बार विजिट करते हैं तो आपको सभी तरह के वीडियो उपलब्ध होंगे। हरे चश्मे में लाल वस्तु देखने पर वह किस रंग की दिखाई देती है? हरे चश्मे में लाल वस्तु देखने पर वह किस रंग की दिखाई देती है? काली दिखाई देती है। फैदोमीटर का उपयोग किस राशि को मापने के लिए किया जाता है? फैदोमीटर का उपयोग किस राशि को मापने के लिए किया जाता है? समुद्र की गहराई को। गैस इंजन की खोज किसने की थी? गैस इंजन की खोज चार्ल्स ने की थी। आप दिया है चार्ल्स ने। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि होती है। मनुष्य की सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि। किसकी चिकित्सा में डायलिसिस का उपयोग होता है? किसकी चिकित्सा में डायलिसिस का उपयोग होता है? गुर्दे की सर्जरी, यानी कि गुर्दे की चिकित्सा में, यानी कि जब गुर्दे का कार्य होता है, यानी कि गुर्दा जब आपका खराब होता है उसमें डायलिसिस का उपयोग होता है। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र की स्थापना कब की गई थी? 1977 में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान की स्थापना की गई थी। अल्जीमर, अल्जीमर रोग से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? मस्तिष्क। अल्जीमर रोग से मानव मस्तिष्क अंग प्रभावित होता है। आमाशय में भोजन कितने समय तक रहता है? आमाशय में भोजन जो होता है वो कितने समय तक रहता है? तीन घंटे तक रहता है। यहाँ पर पूछ रहा है मनुष्य के रुधिर का पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर दिया गया है, जो भी हो, ठीक है। आइए बढ़ते हैं हम आगे। तो दोस्तों हमारा आगे क्वेश्चन है, सबसे छोटी कोशिका कौन होती है? माइक्रोप्लाज्मा होती है या सबसे छोटी कोशिका होती है। और दिया है यह मानव शरीर से क्वेश्चन है, यानी कि one liner Gk है। लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन का होता है, सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। आत्मघाती थैलियों के नाम से कौन जाना जाता है? लाइसोसोम जाना जाता है, इसे आत्मघाती, इसे आत्मघाती थैली कहते हैं। एक समान कोशिकाओं से मिलकर बनी संरचना क्या कहलाती है? ऊतक कहलाती है। और क्या दिया है, नमक का अणुसूत्र क्या है? NaCl, यानी कि सोडियम क्लोराइड। नमक का अणुसूत्र है NaCl। और जल का बर्फ में बदलना परिवर्तन है, जल का बर्फ में बदलना परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन है, यानी कि जल का बर्फ में बदलना यह एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है, यानी कि फिजिकल चेंजेस, ठीक है। और पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि कौन है? पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि का नाम है हाइपो, हाइपोथैलेमस नाम है। क्या नाम है? हाइपोथैलेमस।
पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? मैग्नीशियम है। अभी रिपीट क्वेश्चन है, यानी कि यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और शरीर में सबसे अधिक अनुपात में पाए जाने वाला खनिज लवण कौन है? यानी सी एल। और थायरॉक्सिन की कमी से होने वाले रोग कौन सा है? घेंघा, यानी थायरॉक्सिन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, एक लाल फूल को यदि नीले प्रकाश में देखा जाए तो कैसा दिखेगा? काला दिखेगा। पादप कोशिका की कोशिका भित्ति बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है। और कौन सी ग्रंथि अंतर्स्रावी व बहिस्रावी दोनों प्रकार की होती है? अग्नाशय ग्रंथि। हाथी के बाहर कौन, आ, हाथी में बाहर की ओर निकले दांत किस प्रकार के होते हैं? कृंतक दांत होते हैं। पाचक एंजाइम नहीं होते हैं, पित्त रस में पाचक एंजाइम्स नहीं होते हैं। प्रथम कोशिका की उत्पत्ति किस स्थान पर हुई थी? जल में हुई थी। कोशिका का शक्ति ग्रह है कौन है? कोशिका का शक्ति ग्रह कौन है? माइटोकॉन्ड्रिया है, यह कोशिका का शक्ति ग्रह है। और लाइसोसोम की खोज किसने की थी? डी ड्यूबे ने की थी। लाइसोसोम की खोज डी ड्यूबे ने की थी। तो इस वीडियो में आपको बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके प्रति यानी कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। और दिया है प्राणी में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तंत्रिका कोशिका होती है। कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। वयस्क लाल रक्त कणिकाओं में नहीं पाई जाती है केंद्रक। वयस्क लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिकाएं कौन सी होती है? लाल रक्त कणिकाएं। मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिकाएं लाल रक्त कणिकाएं होती हैं। मानव शरीर की सबसे कम जीवन काल वाली कोशिकाएं कौन, कौन होती है? आहार नाल की कोशिका। ठीक है, आहार नाल की कोशिका यह मानव शरीर की सबसे जीवन काल वाली कोशिकाएं होती है। और कोशिका द्रव्य में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है एक प्रतिशत होती है। और मानव शरीर में पाए जाने वाली अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? बीस होती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? यकृत होती है। और भोजन में प्रयुक्त अवयव होते हैं वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, भोजन में प्रयुक्त क्या होते हैं? भोजन में प्रयुक्त हाँ दिया है, भोजन में प्रयुक्त अवयव होते हैं। ठीक है, और यह है उच्च श्वास यह श्वासित वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है सत्रह प्रतिशत होती है। मनुष्य में एक मिनट में श्वसन दर होती है बारह से अठारह बार होती है। बिच बिच्छू में श्वसन अंग होते हैं पुस्त यानी कि पुस्त फुसफुस के द्वारा। जन्म के समय शिशु में श्वसन दर होती है पैंतीस बार प्रति मिनट, यानी कि एक मिनट में पैंतीस बार, पैंतीस बार प्रति मिनट, एक मिनट में पैंतीस बार जो जन्म के शिशु होते हैं वो सांस लेते हैं। श्वसन दर सबसे कम होती है सोते समय होती है।
वायुमंडलीय हवा का समुद्री तल पर कुछ दाब होता है 760 किलोमीटर एच जी यानी मरकरी, ठीक है। किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है? विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है। मनुष्य का हृदय कितने कोष्ठकीय होता है? चार कोष्ठकीय होता है। सर्वाधिक अरे सार्वत्रिक दाता रक्त समूह होता है ओ निगेटिव। सार्व यानी कि सार्वत्रिक दाता रक्त समूह ओ निगेटिव होता है। हृदय की स्पंदन की जांच करने की प्रक्रिया कही जाती है ईसीजी कही जाती है। क्या? हृदय की स्पंदन की जांच करने की प्रक्रिया ईसीजी कही जाती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त होता है क्षारीय होता है। और क्या दिया है? स्फिग्नोमैनी क्या दिया है? स्फिग्नोमैनोमीटर से नापे जाते हैं, रक्त दाब को मापते हैं। और एंटीबॉडी का अभाव होता है रुधिर वर्ग ए बी में। और शरीर में रोग प्रतिरोधकता के लिए जिम्मेदार कौन सा है? श्वेत रक्त कणिका यानी डब्ल्यू बी सी। मूत्र के साथ ग्लूकोज का निकलना किस रोग का संकेत है? मधुमेह का है। मनुष्य के मस्तिष्क का भार होता है चौदह सौ ग्राम का होता है मनुष्य के मस्तिष्क का भार। कोहनी की संधि होती है, कोहनी की संधि होती है, कोर संधि होती है। मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? स्टेपन्स यानी कान में होती है, यानी कि सबसे मानव शरीर की सबसे छोटी अंग कौन सी होती है? कान यानी हड्डी होती है कान की, ठीक है। मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि होती है फीमर की होती है। और मानव का मेरुदंड कितनी अस्थियों से मिलकर बना होता है? तैंतीस अस्थियों से मिलकर बना होता है। आइए बढ़ते हैं हम आगे क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हाई लेवल का क्वेश्चन है दोस्तों, इसको ध्यान में रखिएगा। यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको बहुत सारी जानकारी हो जाएगी आपके एग्जाम में पेपर देने के लिए, ठीक है। और आगे क्वेश्चन है, जैविक घड़ी का कार्य करने वाली ग्रंथि कौन है? पीनियल ग्रंथि है। स्तनी में बीमार नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स है थायरॉक्सिन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारी विकास हार्मोन्स होता है एस्ट्रोजन होता है। और भोजन में आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? गायटर रोग होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीयक उपभोक्ता का उदाहरण है मेढक। द्वितीयक उपभोक्ता का उदाहरण क्या है? मेढक है। मानव में मानव शिशु में अश्रु ग्रंथियां सक्रिय होती हैं जन्म के चार माह बाद, यानी चार महीने बाद। ग्वारपाठा किस आवास में पाया जाता है? ग्वारपाठा किस आवास में पाया जाता है? मरु आवास में पाया जाता है। मेंडल ने किस पादप पर प्रयोग किए थे? मटर के दाने पर प्रयोग किए थे मेंडलीफ ने, ठीक है। बरगद है तो बरगद क्या है? एक प्रकार का आवृत बीजी है। आइए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। पादप भोजन बनाने में गैस ग्रहण करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का। और निम्न में से किस में कायिक जनन होता है? पत्थर, चट्टा, आलू, गुलाब। इसमें क्या होता है? कायिक जनन होता है।
पुष्प में जननांग है पुंकेसर के द्वारा। और ट्रिपनोसोमा से होने वाला रोग कौन सा है? निद्रा योग होता है। सी ए सी ओ थ्री का आवरण शरीर में पाया जाता है मोलस्का के। एबीज वर्ग का जंतु कौन है? तो उल्लू है एबीज वर्ग का जंतु। एलिंडा जंतु होते हैं बेलनाकार कृमि के होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली के हृदय की विशेषता होती है दो कोष्ठकीय हृदय होती है। और टिटनेस किसके लिए होता है? टिटनेस के लिए टीका D P T D P T यह टिटनेस के लिए लगाया जाता है। और क्या क्या है? हसियाकार कोशिका रक्तहीनता रोग होने का कारण क्या है? O2 की कमी। और मानव कंकाल में कुल अस्थियां होती हैं 206 अस्थियां होती हैं। और एक नवजात शिशु के जन्म के समय कितनी हड्डियां होती हैं? 300 हड्डियां होती हैं। सुंदर राष्ट्रीय उद्यान की वन्य जीव के संरक्षण के लिए है बाघ। मलेरिया में उपचार में प्रयुक्त एंटीबायोटिक दवा कौन सी है? क्लोरो, क्लोरोक्विन है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर दिया है क्लोरोक्विन, ठीक है। प्रथम क्लोन जिस जंतु का बनाया गया था मेढक का बनाया गया था क्लोन, ठीक है। भोजन में लोहा तत्व की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? एनीमिया यानी खून की कमी। ऊँट के कुबड़ का निर्माण किस ऊतक से होता है? व, वसा, यह वसामय ऊतक से होता है। स्तनधारियों के सूत्र में प्रयुक्त यानी कि स्तनधारियों के सूत्र में प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ होता है यूरिया का। विटामिन ए की सर्वाधिक मात्रा निम्न में से किसमें होती है? गाजर में होती है विटामिन ए की मात्रा। और मानव शरीर की मास्टर ग्रंथि कौन सी होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि। मानव में अंडे का निषेचन कहाँ होता है? फेलोपियन ट्यूब में होता है। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दिया गया है, एक स्वच्छ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप होता है 120 और 80 मिलीमीटर होता है। रुधिर में ऑक्सीजन के परिवहन का वाहक है हीमोग्लोबिन है। मानव शरीर में उपस्थित जल की मात्रा है 70 से 80 प्रतिशत। जनन अंगों के सही ढंग से कार्य करने में मदद हेतु आवश्यक तत्व कौन से है? मैंगनीज है। और क्रिया है, रक्त के हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? लोहा होती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका की अनियंत्रित वृद्धि होने वाला घातक रोग कौन सा है? केसर, कैंसर है। दांतों का इस्तेमाल, दांतों का एनेमल बनाने में सहायक खनिज है कौन सा है? फ्लोरीन है। आइए बढ़ते हैं हम आगे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, विटामिन यानी कि question number 125, vitamin C में पाए जाने वाला अम्ल कौन सा है? एक्सोकॉर्बिक अम्ल है। और वही नीचे क्वेश्चन है, विटामिन ई की कमी से रोग हो जाता है नपुंसकता। और शरीर में सबसे अधिक पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? क्लो है कोलेजन, कोलेजन, ठीक है। शरीर में ऊर्जा प्राप्त करने का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? ग्लूकोज। जंतुओं के शरीर में अधिक पाए जाने वाला महत्वपूर्ण खनिज कौन सा है? फास्फोरस एवं कैल्शियम जंतुओं के शरीर में। विटामिन डी की कमी से वयस्कों में होने वाला रोग कौन सा है? आयुष, क्या है? ऑस्टियोमलेशिया रोग, ऑस्टियोमलेशिया। और चींटियों में रक्षा के लिए पाया जाने वाला वसा कौन सा है? फार्मिक अम्ल है। और टुड्डू रोग पाया जाता है गेहूं में पाया जाता है। कूनो अभयारण्य किस प्रदेश में स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। और क्वेश्चन नंबर 134, मनुष्यों में स्वेद ग्रंथियों की संख्या होती है 25 लाख होती है। आइए बढ़ते हैं इसी की तरह नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो गाइस इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। माइक्रोकांडिया की संख्या सबसे अधिक होती है मस्तिष्क की होती है। फलों के रस एवं शहद में पाए जाने वाला शर्करा है फ्रक्टोज है। और गुणसूत्रों पर जीन्स की उपस्थिति का क्रम है रेखाकार होती है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल नाम है विटामिन ए का रासायनिक नाम। और जंतुओं के शरीर में ईंधन के रूप में प्रयुक्त किए जाने वाला पदार्थ है कार्बोहाइड्रेट्स। बालों के अध्ययन को हम कहते हैं ट्रिकोलॉजी कहते हैं। शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? त्वचा है। और कुत्ते में ताप नियमन में सहायक है जीभ। एल्कोहल अधिक सेवन करने से होने वाला रोग कौन सा है? लीवर सिरोसिस। अधिक भोजन करने के बाद सुस्ती का कारण क्या है? उच्च रुधिर दाब। और मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या छह सौ उनतालीस होती है। वृक्क में पथरी बनने का कारण क्या है? ऑक्सीलेटस। वृक्क में पथरी बनने का कारण है ऑक्सीलेटस। और क्या दिया गया है? कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है? गाल्जी काय। और दिया गया है कौन पा, सा पादप अच्छा प्रकाश संश्लेषी है? गन्ना। और लड़कियों में प्रथम मासिक धर्म की अवस्था कहलाती है रजोधर, रजोदर्शन। किस पादप में स्टोमेटा रंध्र दिन में बंद एवं रात्रि में खुलते हैं? जलोदभिद, जलोदभिद पादप में। और पेड़ को हानि अधिक होती है तने की छाल हटाने पर।
मांसल पादपों में श्वसन गुणांक का मान होता है शून्य होता है। और फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है? इथेफोन है। छुई मुई पादप के पर्ण स्पर्श से बंद होने एवं खुलने की गति को कहते हैं कंपानुकुचनी कहते हैं। उभयलिंगी जंतु का उदाहरण क्या है? केचुआ है। उभयलिंगी केचुआ एक उभयलिंगी जंतु है। पादप की जिसकी पर्ण से नया पादप जन्म लेता है उसे हम पत्थर चट्टा कहते हैं। विजातीय संकरण का उदाहरण है खच्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है हमारा, दिया गया है दिल्ली के बहुचर्चित तंदूर कांड की शिकार नैना साहनी की पहचान की गई है D N A finger printing के द्वारा। प्रकाश की हरी तरंगों में प्रकाश संश्लेषण होता है मंद। और शताब्दी पादप कहलाता है एक ग्रेव कहलाता है। और भारतीय चीलम किस पादप को कहा जाता है? भारतीय चीलम किस पादप को कहा जाता है? मा, मानोट्रोपा को कहा जाता है। मटर के जड़ों में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? राइबोजोबियम है। मलेरिया रोग किस का, यानी मलेरिया रोग की खोज का श्रेय किसे जाता है? सर रो, रोनाल्ड रास को जाता है। भारत की सर्वाधिक उत्पादित प्रमुख अनाज फसल कौन सा है? चावल है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? कमल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है? संसार का सबसे बड़ा पुष्प क्या है? रेफ्लेसिया है। ऐसा फल जिसमें अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है केला। सबसे लंबा वृक्ष होता है सिकोया का। और पोटेशियम तत्व का प्रतीक क्या है? के है। अनिस फल होते हैं, अनिसक फल होते हैं, बीज रहित होते हैं। फेरम शब्द किस तत्व का लैटिन नाम है? लोहा का। सोने का लैटिन नाम क्या है? ओरम नाम है। एम एम एस का अर्थ क्या होता है? शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस होता है एम एस का अर्थ। मानव नेत्र में लेंस होता है, उभय उतल, उतली होता है। शुद्ध जल का क्वथनांक होता है सौ डिग्री सेल्सियस होता है। पिंडन किसे कहते हैं? तो द्रव की ठोस में बदलना उसे हम पिंडन कहते हैं। खरपतवार नाशक हार्मोन्स है दो चार डी। जल का बर्फ में बदलना परिवर्तन क्या है? भौतिक परिवर्तन है। N H three plus H C L और दिया गया है N H four C L क्रिया है, या कौन सी क्रिया है? योगात्मक क्रिया है। तांबे के प्रमुख अयस्क कौन कौन से हैं? मेलाइका, मेलाई क्या दिया है? मेलाइका इटग्रीन है। यह तांबे का क्या है? प्रमुख अयस्क है। आइए बढ़ते हैं हम आगे क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन।
लिमोनाइट किस धातु का अयस्क है? लोहा। तो गाइस इस वीडियो, क्योंकि यह वीडियो बहुत लंबा होगा, यदि आप इस वीडियो को आधे घंटे तक देखते हैं या वीडियो को पूरा देखते हैं, स्किप नहीं करते हैं, तो आपको इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ों की जानकारी हो जाएगी। और इस वीडियो को डाउनलोड करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल Aman Gkains से जुड़ना पड़ेगा। चलिए, लिम क्या है? लिमोनाइट किस धातु का अयस्क है? लोहा। और रोड गोल्ड मिश्र धातु निर्माण में मिलाने वाली जानी धातु कौन सी है? तांबा, एल्युमिनियम। हवाई जहाज की बॉडी बनाने में मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, ड्यूरालुमिन का उपयोग किया जाता है। चूहे मारने की दवा बनाने के लिए प्रयुक्त करते हैं फास्फोरस का। कंप्यूटर चिप बनाने में काम किया जाता है सिलिकॉन का। कपड़ों से वसा का दाग हटाने में प्रयुक्त करते हैं अमोनिया का। विद्युत का कुचालक होता है हीरा। ब्रांड में सर्वप्रथम उत्पन्न होने वाला तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन। ब्रह्मांड में परमाणु के नाभिक में होते हैं प्रोटॉन व न्यूट्रॉन होते हैं। ऑक्सीजन गैस में ऑक्सीजन के परमाणु होते हैं, दो होते हैं। सिक्के बनाने की धातु में तांबे के साथ अन्य धातु को मिलाया जाता है टीन को। सम अणुओं के उदाहरण है O2। ना, परमाणु में नाभिक का आकार होता है दस के घाते पंद्रह मीटर होता है। आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या होती है अठारह। आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या होती है सात, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, आवर्त सारणी सारणी के वर्ग तेरह से अठारह वर्ग को कहते हैं पी ब्लॉक कहते हैं, यानी पी ब्लॉक के तहत। रेडियो एक्टिवता की खोज का श्रेय किसे जाता है? बेकवेरिल को जाता है। एक कण होते हैं धन आवेशित होते हैं। गामा किरणें होती हैं उदासीन होती हैं। मस्तिष्क ट्यूमर का पता लगाने के लिए रेडियो एक्टिव पदार्थ का उपयोग किया जाता है, रेडियो आयोडीन। परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त करते हैं यूरेनियम 235 का उपयोग करते हैं। सी ए सी ओ थ्री और एरो का दिया है C A C O plus O two, यह एक क्या है? अवघटनीय अभिक्रिया है। H two S plus H two S plus C L two plus two H C L plus S क्रिया में कौन सा है? सी एल टू का अपचयन हुआ है। पीतल धातु का मिश्रण है C U plus Z N. समुद्री जल के जल से नमक प्राप्त करने के प्रयुक्त गैसें कौन सी है? हाइड्रोक्लोरिन है। धोबी कपड़ों पर पहचान धोबी कपड़ों पर पहचान चिन्ह लगाता है सिल्वर नाइट्रेट से। परमाणु भट्टी में मा, मॉडरेट का उपयोग किया जाता है न्यूट्रॉन की गति कम करने के लिए। सामान्य ता, सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली धातु कौन सी है? पारा है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ।
राजस्थान में कोयले की कौन सी किस्म अधिक पाई जाती है? लिग्नाइट भूरा कोयला है। अस्थियों में पाया जाने वाला फास्फोरस का यौगिक है कैल्शियम फास्फेट। धातु को शीघ्रता से वाष्पित की जाती है पारा। बरसाती बनाने में जिस रासायनिक पदार्थ का उपयोग किया जाता है उसे हम पॉलीविनाइल क्लोराइड कहते हैं। कृत्रिम रेशा है, एक प्रकार का नायलॉन है। जापान के नगर हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को गिराए गए परमाणु बम में कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्रयुक्त हुआ था? यूरेनियम का प्रयुक्त हुआ था। रंगीन गैस है क्लोरीन है। सर्वाधिक भेदन क्षमता वाली किरणें कौन सी होती है? गामन, गामा किरणें। जर्मन सिल्वर किन धातुओं का मिश्रण है? तांबा, जिंक, निकल का है। और पीतल किन किन धातुओं का मिश्र धातु है? तांबा और जस्ता का। और कांसा किन धातुओं का मिश्र धातु है? तांबा व टीन का। टांका लगाने में प्रयुक्त मिश्र धातु किन दो वस्तुओं से बनी होती है? टीन व सीसा की। स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील बनाने में प्रयुक्त धातुएं हैं क्रोमियम और लोहा निकिल। कांच के निर्माण में प्रयुक्त सर्वाधिक महत्वपूर्ण पदार्थ कौन सा है? सिलिकॉन है। और मधुमक्खी के जहर में कौन सा अम्ल होता है? फार्मिक अम्ल होता है, यानी कि जो चींटी के अंदर अम्ल पाया जाता है वही क्या पाया जाता है? मधुमक्खी के अंदर, ठीक है। द्रव कहते हैं द्रवीकृत प्राकृतिक गैस एलएनजी में प्रयुक्त गैस होती है, मीथेन गैस होती है। गोबर गैस का मुख्य अवयव है मीथेन गैस। गनमेटल में कौन सी धातुएँ मिश्रित की जाती है? तांबा, टीन और जिंक की। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। आगे क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक खनन किस कोयले का होता है? बिटुमिन्स का होता है। सबसे हल्का धातु कौन सा है? लिथियम यानी एल आई। प्राकृतिक में सर्वाधिक मात्रा में प्राप्त खनिज है क्वार्ट्ज है। और भविष्य का ईंधन कहा जाता है हाइड्रोजन को कहा जाता है। विद्युत हीटर कुंडली किस धातु की बनी होती है? नाइक्रोम के तार की बनी होती है। और सर्वाधिक तत्व है कार्बन, यानी कि सबसे सर्वाधिक तत्व। भारी मशीनों में शुष्क स्नेहक के रूप में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है? ग्रेफाइट। विद्युत बल्बों में भरी जाने वाली गैस कौन सी होती है? आर्गन गैस भरी जाती है। कठोर ज जल में कपड़े धोने हेतु उपयुक्त पदार्थ कौन सा है? अपमार्जक। प्राकृतिक रबड़ प्राप्त किया जाता है लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल नाम है। रेटोरेज बैटरियों रेटोरेज बैटरियों में प्रयुक्त धातु कौन सी होती है? सीसा। अलोहा धातु है एल्युमिनियम का।
सर्वाधिक विषैली गैस कौन सी होती है? कार्बन मोनोऑक्साइड, यह सबसे विषैली गैस होती है। रासायनिक दृष्टि से एंजाइम होते हैं प्रोटीन। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम सल्फेट नाम है। और रेडियम, रेडियम की खोज किसने की थी? मैडम क्यूरी ने किया था। रेडियो एक्टिविटी की खोजकर्ता कौन है? हेनरी बॉक्स, बॉकवेलर हैं। कौन है? हेनरी बॉकवेरल। द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण ई बराबर एम सी स्क्वायर का सूत्र किसने दिया था? एल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया था। अक्रिय गैसों में वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है आर्गन। हीरा एक शुद्ध कार्बन है, यह होता है कुचालक विद्युत का। कौन सा पदार्थ केवल एक ही तत्व से बना होता है? हीरा। टार्च में प्रयुक्त किए जाने वाला सेल कौन सा है? शुष्क सेल होता है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। लकड़ी की वस्तुओं को कीड़ों से बचाने हेतु उन पर लेपन किया जाता है, जिंक क्लोराइड का किया जाता है। सामान्य ट्यूबलाइट में गैस होती है आर्गन के साथ पारे की वाष्प। पारे का किस धातु के पात्र में रखा जाता है? पारे का किस धातु में रखा जाता है? लोहा में। विद्युत हीटर में विद्युत प्रेस आदि को कुंडली किस धातु की बनी होती है? नाइक्रोम के तार की। बच्चों के घुमाने फुलाने हेतु को, को प्रयुक्त गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन गैस होती है। शराब में उपस्थित होता है एथिल एल्कोहल। तंबाकू में पाया जाने वाला विषैला रसायन कौन सा है? निकोटीन होता है। कांच के निर्माण में प्रयुक्त महत्वपूर्ण पदार्थ कौन सा है? S I O two. दूध के खट्टे होने का कारण क्या है? लैक्टिस अम्ल बनना। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? चौबीस कैरेट का होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? जिप्सम से बनता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। मनुष्य की सामान्य ऊंचाई होती है 1750 मिलीमीटर होती है मनुष्य की सामान्य ऊंचाई। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में ताप का मात्रक क्या है? केल्विन है। वेग में परिवर्तन की दर को हम क्या कहते हैं? गिग्रामीटर सेकेंड कहते हैं। बैकेलाइट है एक, बैकेलाइट है एक प्रकार का प्लास्टिक है। एंटी, एंटीपायरेटिक दवाएं प्रयोग में लेते हैं बुखार को कम करने हेतु। एस टी पद्धति में बल का मात्रक क्या है? न्यूटन है। एसआई पद्धति में कौन सी अदिश राशि है? बल एक अदिश राशि है। एसआई पद्धति में बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है। और यहाँ पर यह है कौन सी अदिश राशि है? आयतन एक अदिश राशि है। सदिश राशि है बल, बल एक सदिश राशि है। ऊर्जा का मात्रक क्या है? वाट और सेकेंड होता है। और यदि बल एफ व विस्थापन एस में 60 डिग्री का कोण हो तो कार्य का मान कितना होगा? दिया है वन बाई टू एफ गुणे यस होता है। यदि एक व्यक्ति 20 किलोग्राम पानी सहित भरी बाल्टी को 30 मीटर गहरे कुएं से 5 मिनट में खींचता है तो वह व्यक्ति की चाल होगी 30 वाट होगी।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। इस वीडियो में आपको मनुष्य के पार्ट से रिलेटेड और जनरल साइंस से रिलेटेड और कुछ इधर उधर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यानी कि इसमें आपको सभी टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। कौन सा मात्रक दाब का है? न्यूटन। और आगे क्वेश्चन है, शक्ति का मात्रक है क्या है? वाट है। और आगे यह कार्य का मात्रक क्या है? न्यूटन और इंटू मीटर है। किसी जलाशय का बांध अधिकतम दाब अनुपात रहता है पारा। समान गहराई पर निम्न तरल पदार्थों में किसके कारण तल पर दाब अधिकतम होता है? पारा के कारण। पानी का घनत्व सबसे अधिक जिस ताप पर होता है वह तापक्रम है चार डिग्री सेल्सियस। हाइड्रोमीटर के नीचे भा, भा, का भाग भारी बन, बनाते हैं ताकि वह द्रवों में ऊर्ध्वाधर अवस्था में तैरता रहे। क्या दिया गया है? पवाज मात्रक है श्यानता गुणांक का है। एक लोहे का ब्लेड पानी पर तैरता है पानी के पृष्ठ का तनाव के कारण। प्रकाश की अधिकतम गति भिन्न माध्यम में है निर्वात में। जल वाष्प में संचित ऊर्जा होती है गुप्त ऊष्मा के कारण। दस ग्राम पानी, दस दस ग्राम गर्म पानी को चालीस ग्राम ठंडे पानी ताप दस डिग्री सेल्सियस के साथ मिलाने पर अंतिम ताप बीस डिग्री हो जाता है। गर्म पानी का ताप होगा साठ डिग्री सेल्सियस। बर्फ के पिघलने के के दौरान रहता है, ऊष्मा ग्रहण करती है परंतु ताप निम्न रहता है। सबसे अधिक ठंड पड़ती है हिमपात के ठीक बाद। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बताया कि प्रकाश तरंगों के रूप में संचारित होता है? हाइगन्स ने। इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है? प्रकाश के पर्ण विक्षेपण का। स्वस्थ नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम अधिकतम दूरी 25 सेंटी यानी कि 25 सेमी अनंत दूरी होती है। हीरे के चमकने का प्रमुख कारण क्या है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। और एक वोल्ट के विद्युत स्रोत में किसी चालक में दो एम्पीयर धारा प्रवाहित हो रही है तो चालक का प्रतिरोध कितना होगा? पाँच ओम होगा, पचास ओम। सूर्य से पृथ्वी की औसत दूरी को क्या कहते हैं? पृष्ठ तनाव कहते हैं। गैलेक्सी के आकार को व्यक्त करने में सबसे अधिक उपयुक्त मात्रक क्या है? प्रकाश वर्ष है। त्वरण होता है वेग का समय है। न्यूटन की गति के द्वितीय नियम के अनुसार बल एक द्रव्यमान त्वरण है। दाब का दाब का दाब द्रव का दाब पर निर्भर द्रव के स्तंभ की ऊंचाई पर। यदि बैरोमीटर में पारे के स्थान पर पानी काम में लाया जाए तो बैरोमीटर की नली की लंबाई कम से कम होनी चाहिए चौंतीस मीटर। बराबर मात्रा के लिए गए गए द्रवों में किसकी ऊष्माधारिता अधिक होती है? मिट्टी के तेल।
सैक कर्मे की रबड़ की बोतलों में पानी की प्रयुक्त को आ, करते हैं क्योंकि पानी विशिष्ट ऊष्मा सबसे अधिक होती है। ऊष्मा के यांत्रिक तुल्यांक का मात्रक क्या है? जूल कैलोरी होती है। श्यानता गुणांक का व्यवहारिक मात्रक क्या है? पवाज है। मोटर ड्राइवर की सीट के पास लगा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है। प्रतिरोधक का व्युत्क्रम क्या होता है? चालकता। पृथ्वी के चुंबकीय विद्युत रेखा पर नमन कोण कितना होता है? नमन कोण का मान ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होता, ज़ीरो डिग्री होता है। एक सेल खुले परिपथ में है, उसकी टर्मिनल वोल्टेज का मान होगा विद्युत वाहक बल के बराबर होता। ध्रुवों पर नमन कोण का मान होता है नब्बे डिग्री। यक्ष कीड़े समान है गामा कीड़े में। कैथोड कीड़े बनती हैं इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनों पर से बनती हैं। कैथो हाँ दिया गया है यहाँ पर। साइन आई बटे sine R is equal to अपवर्तनांक, यह कहलाता है स्नेल का नियम कहलाता है। तारे का रंग निर्धारित करता है तापक्रम के कारण। धनात्मक कीड़े हैं धनात्मक आयन का। इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है ऊर्जा का। एक जूल एक जूल कार्य से उत्पन्न ऊर्जा कैलोरी में होती है zero point two four calorie, ठीक है। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। और आगे क्वेश्चन में हमारे दिया गया है दोस्तों, आधुनिक रडार में प्रयुक्त तरंगें होती हैं, सूक्ष्म तरंगें होती हैं। तारे का रंग निर्धारित करता है तापक्रम। और किलोवाट घंटा धारा होती है डीसी मोटर का। किलोवाट घंटा मात्रक है ऊर्जा का। और चंद्रमा की सतह से आकाश को देखा जाए तो यह दिखाई देगा काला। पृथ्वी के कृत्रिम उपग्रह में बैठे यात्री का होगा भार शून्य होगा। रेडियो विकिरण का पता लगाने हेतु प्रयुक्त यंत्र कौन सा है? गाइगर काउंटर है। क्या है? Geiger counter. Deuterium oxide D two O है, एक प्रकार का भारी पानी है, यानी भारी जल। एल्फ्रेड नोबेल में किसका आविष्कार किया था? डायनामाइट का आविष्कार किया था। वाहन में गति मापक यंत्र बनता है उसकी तारक्षणिक चाल के कारण। यह बाइस्किल मैकेनिकल और कंप्यूटर का आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था। और डीजल इंजन के आविष्कार कौन थे? रूडोल्फ डीजल थे। और सेफ्टी पिन के आविष्कार, सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन थे? हैम्फ्री डेवी थी। और वैज्ञानिक उपकरण विद्युत ट्रांसफार्मर, विद्युत ट्रांसफार्मर का उपयोग कहाँ? माइकल फेराडे के द्वारा यानी कि बनाया गया था। वैज्ञानिक उपकरण उपयोग। टेलीप्रिंटर समाचार भेजने के लिए प्राप्त का उपकरण, यानी समाचार भेजने के लिए टेलीप्रिंटर का उपयोग किया जाता है। अमीटर का उपयोग विद्युत धारा का मापन के लिए किया जाता है। फैदोमीटर का उपयोग समुद्र की गहराई का मापने के लिए किया जाता है। रडार उड़ते वायुयान की स्थिति व दिशा का पता लगाने के लिए रेडार का उपयोग किया जाता है। घड़ी में चाबी भरने से कौन सी ऊर्जा संचित होती है? स्थितिज ऊर्जा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटरसाइकिल के आविष्कारक कौन है? जे जी डेमलर है। कौन है? जी डेमलर है। और ए के फोर्टी सेवन नामक घातक हथियार का आविष्कार किस देश का निवासी था? रूस। एक हॉर्स पावर का मान कितना होता है? सात सौ छियालीस वाट। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? जे एल बेयर्ड ने किया था। ईमेल एड्रेस में एड्रेस से पहले वाले नाम को क्या कहते हैं? डोमेन नेम कहते हैं। माइक्रो प्रोसेसर को कहते हैं एक चिप कहते हैं। कंप्यूटर की सीपीयू में शामिल होते हैं एल यू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। भारत की सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है? बंगलोर में स्थित है। सबसे तेज गणना कार्य करने वाला कंप्यूटर कौन सा होता है? सुपर कंप्यूटर होता है। भारत में सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर परम का निर्माण करने वाली संस्था का क्या नाम है? सी डैक नाम है। बड़ा बड़ा क्या है? कंप्यूटर आंकड़ों में गलती। भारत में निर्मित पहला सुपर कंप्यूटर था परम आठ हज़ार। सीपीयू का पूरा नाम है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। आईएसपी का पूरा नाम क्या है? Internet service provider. ये लाइन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ होता है वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। और चाइनीज टेक्स्ट को कट करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? कंट्रोल प्लस सी एक्स को। असेंबली भाषा में प्रयोग प्रयोग को मशीनी भाषा में बदलना कंपाइलर कहलाता है। रैम संचित करता है प्रोग्राम एवं डाटा को। रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी। और कंप्यूटर के पिता किसे कहते हैं? चार्ल्स बेबेज को कहते हैं। डेस्कटॉप पब्लिशिंग हेतु कौन से प्रिंटर को सामान्यतः काम में लिया जाता है? लेजर प्रिंटर को। डॉट मैट्रिक है, एक प्रकार का प्रिंटर है। एक एक हज़ार चौबीस बाइट में यानी कि एक हज़ार चौबीस बाइट से क्या आशा है? एक किलो बाइट। संसार का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है इंटरनेट। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है वह मशीनी भाषा। ई कॉमर्स में ई का शब्द यानी ई शब्द का नाम क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स। और बैंकों में हस्ताक्षर को आजकल किस विधि से जांचा जाता है? एम आई सी आर यानी magnetic ink character reader. A T M का उदाहरण है स्मार्ट कार्ड से। और चेक पढ़ने के लिए उपयोग किया जाता है एम आई सी आर का। और रीड ओनली मेमोरी है रैम और रोम। माउस की प्रक्रिया है स्पीकर, प्रिंटर और सिग्नल क्लिक। बाइनरी संख्या एक सौ ग्यारह का दशमलव समतुल्य है सात। और ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है एम एस ऑफिस का। एक टंकी की तली के समीप एक छिद्र है, छिद्र के प्रति सेकेंड बहने वाले जल का आयतन निर्भर नहीं करता है दाब के द्रव के घनत्व पर।
और प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल दाब कहलाता है। लोहे की एक सुई पानी की सतह पर तैरती है, उसका कारण है पृष्ठ तनाव। विद्युत ऊर्जा का व्यवहारिक मात्रक क्या है? किलोवाट घंटा। जल का घनत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पर अधिक होता है। सबसे अधिक शयान होता है शहद में। इंटरनेट प्रकार की नेटवर्किंग है W A N, wide area network. Undo command के लिए शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस जेड। वहीं रीडू के लिए कंट्रोल प्लस वाई। इंटरनेट की हर वेबसाइट के प्रारंभ में लगता है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। पत्र भेजने की इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली क्या है? ईमेल है। एम एस वर्ड है एक वर्ड प्रोसेसिंग पैकेज है। नेटवर्क का उपयोग किया जाता है फैक्स और वायर वायर मेल के लिए। शहर से भी अधिक बड़े क्षेत्र में कंप्यूटरों को जोड़ा जाता है तो यह नेटवर्क कहलाती है डब्ल्यू ए एन यानी wide area network. Search engine है W W dot Google dot com, यह प्रकार का सर्च इंजन है। ई कॉमर्स में ई शब्द का पूरा अर्थ है इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है। और इंटरनेट में सुविधा उपलब्ध है ईमेल। एक रिमूवेबल डिस्क है फ्लॉपी डिस्क। एटीएम का अर्थ होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। कंप्यूटर में अंकगणितीय गणना का काम करता है ए एल यू। नसवान मेमोरी है रैम। माउस है इनपुट युक्ति। बाइनरी संख्या प्रणाली का आधार है दो। बाइनरी संख्या ये सब इलेवन का दशमलव है सात। रीड ओनली मेमोरी है रोम। कंप्यूटर जिस भाषा को समझता है उसे हम मशीनी भाषा कहते हैं। जोड़ बाकी भाग, जोड़ बाकी भाग एवं तार्किक कार्य संपन्न किए जाते हैं एल ए एल यू द्वारा। एंटर दबाने से नया पैराग्राफ आरंभ होता है। रोम का मतलब रीड ओनली मेमोरी होता है। कंप्यूटर के पिता को कहते हैं चार्ल्स बेबेज कहते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है पेन। रैम संचित करता है माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम को। दशमलव संख्या तीन का बाइनरी समतुल्य क्या है? दस है। विंडोज एक है और सिस्टम ऑफ सॉफ्टवेयर है। सबसे तेज गणना कार्य करने वाला कंप्यूटर कौन सा है? सुपर कंप्यूटर होता है। बग क्या है? कंप्यूटर आंकड़ों में गलती को हम बग कहते हैं, यानी प्रॉब्लम्स। आगे ये आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन दिया है, एकमात्र तत्व है जिसके नाभि में न्यूट्रॉन नहीं है, हाइड्रोजन। सबसे बड़ी कोशिका है शुतुरमुर्ग के अंडे का। पास पारसिक मात्रक है दूरी का। मैनोमीटर के द्वारा किसका माप की जाती है? गैसों के दाब का। विश्व की सबसे ऊंची झील इनमें कौन सी है? बैकाल की झील है। भूगोल की शाखा के अंतर्गत तारों, नक्षत्रों, ग्रहों और उपग्रहों का अध्ययन किया जाता है। खगोली। चतुर्थ विश्व है प्रेस।
मौलिक चट्टानें हैं अग्नेय चट्टान। विश्व की सबसे बड़ी मांस की मंडी कहाँ स्थित है? शिकागो में स्थित है। पैगोडा कहाँ क्या, पैगोडा क्या है? म्यांमार के बौद्ध मंदिर। जोहानबर्ग किस खानों के लिए प्रसिद्ध है? चांदी। कोलकाता किस नदी के तट पर बसा है? हुगली नदी के तट पर बसा है। कलपक्कम केंद्र कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। भारत के स्थल सीमा की लंबाई क्या है? पंद्रह पंद्रह सौ बावन किलोमीटर, यानी पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। भारत और पाक के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा कहलाती है, रेड क्लिफ रेखा कहलाती है। निम्न में निम्न में नवनीत वलित पर्वत है, उपयुक्त में से सभी यहाँ पर दिया दिया है। हमें आ, हमेशा चंद्रमा का केवल एक भाग ही देख पाते हैं, क्यों? चंद्रमा की घूर्णन गति एवं पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा की गति समान होती है। बांग्लादेश में 1970 में आए चक्रवात में कितने व्यक्तियों की मृत्यु हुई थी? पचास हजार। तमिलनाडु के कुंभको में बम में दुखद अग्नि हुआ था 16 जुलाई 2004 को। किन्हीं दो संकटों के नाम लिखिए या बताओ जिनकी भविष्यवाणी की जा सकती है, बाढ़ और सूखा। सुनामी शब्द किस भाषा का शब्द है? जापानी भाषा का। सुनामी का पता लगाने वाला यंत्र है सुनामी सुनामीटर। तटीय क्षेत्रों में सुनामी लहरों की ऊंचाई होती है 10 से 30 मीटर तक। एनआईसी का पूरा नाम क्या है? National informatics centre. उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे को उड़ीसा में आया था भयंकर चक्रवात। जिला स्तर पर आपदा प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? जिला मजिस्ट्रेट यानी district magistrate DM. Home guard का गठन कब हुआ? दिसंबर 1946 में होमगार्ड का गठन हुआ। भारत में राष्ट्रीय क्रेडिट कोर का गठन कब हुआ? 1948 में हुआ। रॉयल एक्ट कब पारित हुआ? 1919 में। पूना पैक्ट कब हुआ? 1932 में। साइमन कमीशन भारत कब पहुंचा? 1928 में। आनंद महानायक उपन्यास के रचयिता कौन थे? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ उनतीस में। विकासशील देशों में कौन सा समूह संगठित किया है? समूह सत्तर। 1890 में अफ्रीका में कौन से घातक बीमारी पशुओं में फैल गई थी? रीड रीडर पेस्ट। मुंबई में पहली कपड़ा मिल स्थापित हुई थी अठारह सौ चौवन में। बंगाल में पहली जूट मिल स्थापित हुई थी 1855 में।
इंग्लैंड में सबसे पहले कारखाने कब खुले थे? 1730 के दशक में। विश्व का सबसे बड़ा महानगर कौन सा है? लंदन है। The bitter cry of outcast London नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? एंड्रयू मियर्स हैं। मुंबई को मुंबई को मुंबई प्रेसिडेंसी की राजधानी कब घोषित की गई थी? 1919 में। सन 1800 के आसपास मुंबई शहर का केंद्र था मुंबई फोर्ट एरिया। विश्व की सबसे पहली भूमिगत रेल का निर्माण कब और कहाँ हुआ था? 10 जनवरी अठारह लंदन में हुआ था। मरीन ड्राइव कहाँ स्थित है? मुंबई में स्थित है। जापान की सबसे पुरानी पुस्तक डायमंड सूत्र छपी थी 1821 में छपी थी। ठीक है, आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। एमिली जोला ने किस, किस प्रसिद्ध उपन्यास की रचना की है? चार्ल्स डिक्सन डिकन्स का। लुप्त जाति संकट संकटग्रस्त है एशियाई चीता। चिपको आंदोलन का संबंध किस क्षेत्र से है? हिमालय क्षेत्र से है। सरिस्का बांध रिजर्व किस स्थान में स्थित है? राजस्थान में। भूमि पर रहने वाले विश्व के सबसे तेज स्तनधारी प्राणी का नाम चीता है। उस वृक्ष का नाम बताओ जिनके रसायन का उपयोग कैंसर की औषधि बनाने में किया जाता है। हिमालयन यव का। जवाहरलाल नेहरू बांधों को क्या कहते हैं? आधुनिक भारत के मंदिर। सरदार सरोवर बांध स्थित राज्य में है। किस राज्य में स्थित है? गुजरात राज्य में। भारत में सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र संयंत्र कहाँ स्थित है? माधापुर यानी गुजरात में स्थित है। संसार की सबसे ऊंची सड़क कौन सी है? मनाली से लेह के बीच। श्रीलंका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी 1948 में। श्रीलंका में सिंहली भाषा को राजभाषा घोषित किया गया 1956 में। बेल्जियम को स्वतंत्रता घोषित किया गया 1836 में। ये बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। हमारा आगे क्वेश्चन है, श्वेत शक्ति आंदोलन कब से कब तक चला था? उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ पचहत्तर तक। विश्व की सबसे बड़ी मोटर गाड़ी निर्माता कंपनी कौन सी है? फोर्ड मोटर्स है। भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनी कौन है? टाटा मोटर्स है। भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? 1975 में। टेंडन जोड़ती है अस्थि अस्थि तथा पेशी को जोड़ती है। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? विटामिन ए की। वायुमंडलीय प्रदूषक गैस है सल्फर डाइऑक्साइड। लैंगर लैंगरहैंस उपद्वीप पाए जाते हैं प्रेकियाज में पाए जाते हैं। मोटर कार में पश्च दृश्य के लिए कौन सा दर्पण उपयोगी है? उत्तल दर्पण का। फंक ने खोज की थी विटामिन की। 215 को बाइनरी अंकों में लिखेंगे one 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 zero one zero one.
प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? दूरी से है। निम्न में कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है? ध्रुवण में। हरे चश्मे में लाल वस्तु देखने पर वह काले रंग की दिखाई देती है। पीलिया रोग किस अंग की खबर खराबी से होता है? यकृत की खराबी से होता है। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? पिट्यूटरी ग्रंथि होती है। हेलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील है फ्लू फ्लुओरीन है। निम्न में कौन सा तत्व प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है? बॉक्साइट। पारसेक का मात्रक है दूरी का। किसकी चिकित्सा में डायलिसिस का उपयोग किया जाता है? गुर्दे की चिकित्सा में। प्रकाश का तरंग सिद्धांत प्रस्तावित किया जाता है हुंगसेन के द्वारा। दो आवेशों के मध्य दूरी दुगुनी कर दी जाए तो, तो उनके मध्य लगने वाला बल हो जाएगा एक चौथाई। अपवर्तन की क्रिया में क्या परिवर्तन होता है? आवृत्ति का परिवर्तन होता है। निम्न में से जीवाणु जनित रोग है तपेदिक है। साल्ट पीटर कहलाता है पोटेशियम नाइट्रेट को हम कहते हैं। पदार्थ का लघुत्तम अंश कौन सा है? क्वार्क है। परमाणु भट्टी में प्रयुक्त नियंत्रक छड़ेब छड़ेब नी होती है, कैडियम की होती है। किसी ठोस का बिना द्रव में बदले सीधे गैसों में बदलना ऊर्ध्वपातन कहलाता है। तारे प्रकाश के किस गुण के कारण टिमटिमाते हैं? अपवर्तन के कारण। लघुगणक सारणी बनाई गई थी, जॉन नेपियर के द्वारा बनाई गई थी। श्वसन दर सबसे कम होती है, सोते समय होती है। ज्वर में सबसे, ज्वर में ते, तेज श्वसन का कारण क्या होता है? शरीर का उच्च ताप यानी हाई टेम्परेचर। आइए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, वृक्क की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? विक्राणु कहलाती है। तो गाइस इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस वीडियो में आपको जनरल साइंस यानी जनरल सामान्य ज्ञान को देखने को मिलेगा। इस वीडियो को यदि आप देख लेते हैं तो आप आ, मतलब बहुत सी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चैनल यानी वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। और हमारे चैनल का नाम है Aman Gkains. यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम में Aman Gkains सर्च करना पड़ेगा, आपको वहां पर मिल जाएगा। धन्यवाद। और वीडियो कैसा लगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। जय हिंद, जय भारत।